अज हम बनाने जारहे है मलाई तिक्के की रेशिपी अक्सर हम जब भी मलाई तिक्का तयार करतेह ना तो चिकन में ही तयार लेकिन आज हम चिकन के बतले मटन में तयार करने वाले हैं यानि मटन मलाई तिक्का बनाने जा रहे हैं बहुत ही मज़ी कि यह डीस बनकर तयार होगी और मटन को हम बॉइल नहीं करेंगे हम इसको ऐसी ही मेरिनेट करेंगे और बहुत अच्छा इसका रिजल्ट आता है और ब मीडियम साज की टुकड़ों में कट कर लिया है ज्यादा बड़ी भी नहीं और ज्यादा छोटी भी नहीं और इसे अच्छे से दो सी तीन पानी वाश कर लें अब हम इसके अंदर एड़ करेंगी एक लेमन चूस और एक छोटा चमच नमक और इन दोनों चूचो को बहुत ही अच्छे से हम मटन में मिक्स कर लेंगे और मटन देखे इस तरह से ड्राइ रखे इसमें पानी की मातरा जितना हो सके उतना कम रखेगा तो देखे इस तरह से हमें मिक्स करना है और दस मिनिट के लिए इसे ऐसे ही छोड़ देना है तो चलिए इसे हम रेश देते हैं तो मलाई ले लिए और इसे पहले में अच्छे से मिक्स कर लोगी मिक्स करने के बाद अब हम इसमें दही का इस्तमाल करना है तो यहां पर मैंने 500 ग्राम टंगा हुआ दही ले लिया है पानी की मातरा बिलकुल भी ना हो आप इस तरह से गाढ़ा दही का इस्तमाल करें और एक बॉइल ओनियन का पेश ओनियन ले और इसे थोड़ा सा बॉइल कर ले ताकि बहुत अच्छा तेस्ट रिलीज होता है अब हम इसके अंदर एड करेंगे काली मिर्श का पावडर इसे मैंने दरदरा सा कूट लिया है एक चमच भर करें अब साथ में हम आठ से दस हरी मिर्श लेंगे और इसे इस तरह से मैंने चॉप कर लिया है लंबे टुकड़ों में इसका पेश्ट नहीं तयार करना है अब साथ में हम इसमें एड करेंगी कसूरी मेथी एक चमच इसे हाथों से थोड़ा सा रफ कर लेंगी तो बहुत ही अच्छा सा फ्रेवर जो है नब रिलीज साथ कर दिया था ताकि खड़े-करम मसाले से बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर लेक आता है और बहुत ही का यचे तक हलाये हूए मिक्स करने का यह रीजन है ताकि हमने जो साबुत हरी मीर्च एड़ की है ना उसकी जो स्पाइसी पन है वो बैटर में आ जाए अब हम इसके अंदर एड़ करेंगे मटन के पीसिस और मटन की पीसिस एड़ करने के बाद हमें बहुत ही अच्छी से इसे एक ही डारेक्शन में अब चाहे तो पैपरीका भी एड़ कर सकते हैं लेकिन रंगों परकरार रखती हुए पैपरीका अगर अपना रेट कलर ना छोड़ी तो तो देखिए इस तरह से मैंने जबी चीजों को बहुत ही अच्छी से मिक्स कर लिया है और मिक्स करने के बाद अब हम इसे छोड़ द अब ऐसे बाहर रखे और एक घंटे की बाद आब दो घंटे इसे फ्रीज में रखते तो बहुत अच्छा इच्छा ये मेरिनेट हुआ है हमारे मटन और जितने ही ही मैंने हरी मूच इसमें डाड की है ना आप चाहे तो इस वक्त इसे तो जितने भी हमने चीजी एड़ की थी वो थीक एड़ की थी ताकि जो मेरीनेशन है वो मटन में अच्छे से लग सके अब यहां पर मैंने श्टीक लिए और श्टीक को मैंने आधी गंडे पहले ही पाहनी में इसे इस तरह से डीप करके रख लिया था ताकि जब भी हम इसे तो यह जले नहीं तो चलिए बस एक श्टीक लेते हैं और वन बाई वन सभी मटन की पीसिस को इसमें अरेंज कर लेते हैं अगर पीसिस थोड़े से आपकी इस तरह से बड़े हैं तो आप इस तरह से डबल करके भी इसमें अरेंज कर सकते हैं बहुत ही आराम से लग जाते ह और इतने अच्छी से टेंडर होते है ना के फटाफट से अरेंज हो जाते हैं तो आपका दील चाहे जितनी आप इसमें बटन की पीछी से एड़ करना चाहें बस आप उतने अट कर सकते हैं यहां पे मैं स्टीक को पूरा भर दे रही हूं तो देखिए इस तरह से पूरे स्ट लिए और जितना बेटर बचा है न फ्राइ करती समय इसमें हम एड़ करतेंगे अब आपके पास दो तीन उपसने आगर आप चाहे तो इसे आऊवन में भी बना सकते हैं या फिर आप इसे बादी कुब भी कर सकते हैं या फिर आप मेरी तरह इसे फ्राइब पे बना सकते हैं तो चलिए देख लेते हैं कि इसे मैंने केसे तियार किया है और इसे फ्राइपेन पे हम केसे तियार कर सकते हैं अब यहां पर मैंने एक फ्राइपेन लिया है और इसमें एक बड़ा चमच ओईल को मैंने इस तरह से गरम करकी पूरे फ्राइपेन में इस तरह से फैला दिया है आप चाहे तो बटर का भी इस्तमाल कर सकते हैं या फिर आप इसे चरवी में भी बना सकते हैं उसमें भी बहुत अच्छा रिचल दाता है तो बस वन बाई बन करके मैंने इसे अर्रेंज कर दिया है और गेस की फ्लेम आप मीडियम कर लेंगे और मीडियम आज पर इसे हमें को करना है और जैसे ही एक साइट अच्छा कलर आजाएगा हम इसे टन करेंगे तो सबसे पहले इसे अच्छे से juicy flavor लाने के लिए या फिर अच्छे से tender होने के लिए इसे हमें ढग देना है तो इसे एक मिनिर के लिए हम ढग देते हैं और फिर मैं इसे आपको show करती हूँ एक मिनिर के बाद चली अब हम इसे check कर लेते हैं ये देखिए पानी थोड़ा सा रिलीज होगा लेकिन बिल्कुल भी घबराईएगा नहीं ये अपने आप ही dry हो जाएगा और बहुत ही soft हो जाएगा जुसी सा flavor लेके आएगा तो बस इसी पानी में ये बहुत ही अच्छे सी cook हो जाते हैं क्योंकि हमने इसमें क्रीम और दही का इस्तमाल किया है तो पानी रिलीज होगा ही तो वाप इसी मैंने इसे ढख दिया और एक मिने के बाद जब मैंने इसी खोला तो आप चलिए मैं इसे वन बाई वन इसे हम टर्न कर लेते हैं तो वन साइट देखिए बहुत अच्छे से कलर आ चुका है और दूसरी साइट भी हमें इसी तरह से cook करना है और गेस की flame हमें medium ही रखना है तो इसके अंदर एक चमच भरकर मैंने oil add कर दिया है और oil add करने के बाद हम वापस इसे ढख देंगे एक मिनिट के लिए एक मिट हो चुके है तो चलिए मैं अब इसे चैक कर लेती हूं तो यह देखिए इसे अलट पलट कर हम जब तक यह अच्छे से इसमें कलर ना आ जाए ना तब तक हम इसे cook कर लेना है तो इसे side change करते हुए में बहुत ही अच्छे से इसे बस cook कर लेना इसमें ज्यादा वक्त नहीं लगता बस 4-5 मीट में यह बहुत ही अच्छे से तयार हो जाते हैं यहां देखिए माशालला इसमें बहुत ही अच्छा सा color आ चुका है तो हमारे यह तिक के ready हो चुके हैं तो चली अब हम इसे smokey flavor लाने के लिए देख लेते हैं किसी केस्ते तयार करना है तो अब यहां पर मैंने गेस पे एक net वाला stand रख लिया है और गेस को मैंने on कर लिया है और one by one हम तिक्के को इसमें अरेंज कर लेंगी और अरेंज करने के बाद अब इसके उपर हम melted butter लगा दे लेकिन गेस की जो flame है उसे high ना कीजी का वरना आपकी जो तिक्के हैं वो जल सकते हैं और इसका जो taste है वो खराब हो सकता है तो बस इसके slow flame पर हमें करना है तो यह देखिए ready हो चुका है तो चलिए अब हम इसे serve करते हैं तो यहां पर ready हो चुका है हमारा गर्मा गर्म मटन मलाई तिक्ता बहुत ही मज़े की यह डीस बनती है और अगर आप दीके की इसी तरह की recipe जानना चाहते हैं तो मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं या फिर link आपको नीचे description box में मिल जाएगा अब वहां जाकर भी देख सकते हैं तो अब मैं इसे garnishing कर रही हूं over melted butter के साथ ज गानिशिंग किया है जो देखने में और खाने में लाजवाब है तो एक बार आप इस डीस को जरूर से ट्राइ कीजिएगा आपको और आपके family member को यह डीस बहुत ज्यादा पसंद आने वाली है उमीद करती हूं आपको यह मेरी recipe पसंद आई होगी अगर पसंद आए तो प दो प्लइब से करका भार आपको यह तो तोर खाल आपको इन चरी को एक रहरी है।